और इस अपडेट को आप तक पहुँचाएंगे क्योंकि देखे जितना हो हला मचा था इस सर्वे को रोकने के लिए और जो पिछली से पिछले फ्राइडे की तस्वीरे आई थी यानि जुम्मे की तस्वीरे आई थी उसके बाद हर किसी के जहन में था कि सर्वे कैसे होगा, स देखे विरेश पांड़े हबारिसा योगी नजर आ रहे हैं, ग्यान वापी परिसर के हर एक हलचल पर तस्वीरों के साथ वो अबारिसा जुडेंगे और खुद इस वक्त वारांसी के ज्यान वापी परिसर में ही मौजूद है, उसके बाहर मौजूद है, विरेश कि क्या कुछ खास देख पा रहे हैं, क्या जानकारी है आपके पास और साथ ही साथ यूपी पुलिस तो मौजूद है ही, और इस तरीके से यहाँ पर श्रिंखला बद्ध होकर ये खड़े हैं, कि आपको देखने में मिलेगा कि ये किस तरीके से ये लोग जो पुलिस के जवान हैं, वो खड़े हैं, ये तमाम ऐसे लोग हैं, ये हर तरफ, हर गली में इस तरह से देखने को आपको मिलेगा, बाबा भी सुनात के दर्शन के लिए चार गेट हैं, लेकिन केवल एक गेट खुला है, दर्शनार्तियों को जो बाहर से आए हुए दर्शनार्ति हैं, उन्हें बड़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, जो विद जहर में मौझूद हैं, और कल भी थे उन्होंने प्रशासन के अधिकारियों की नकेल कसी और टाइट किया, और उन्हें ने कहा कि कैसे पिछले जुमे को यानि शुक्रवार को इतना विवाद खड़ा हो गया, याद होगा दर्शकों को कि ये वही इलाका है कि पिछले शु गोदौलिया से जाता है और जो भी बनारस के जो मैप से परचित हैं सिनलता आप भी आई हैं यहाँ पर गोदौलिया से जब गेट नमबर चार की तरफ हम जाते हैं उस रास्ते को बंद कर दिया गया है और दरशनारतियों के लिए एक गेट खुला है, हलाकि ये सर्बे बह ग्यान गापी परिसर के बाहर की ये तस्वीरे हैं किस तरीके की हलचल है हर एक अपडेट पर हमारी नजर है तो देखिए ग्यान गापी के सर्वे की शुरूआत अपसे कुछी देर बाद होने वाली और सुबह सुबह प्रभात फेरी भी हो रही है इस दौरान प्रभात फ पर जाते हैं और इसे प्रभात फेरी का रूप पहते हैं तो आज मन में क्या है आज एक दिन भी है अफ्धाई तपर्ल उनिस सव अनठान प्रभात फेरी चलता है और बाबा की नगरी में इसी दार्ली नगरी है अम लोग के पुछ देश है कि बाबा के दरबार में हम लोग अपनी सरतितीन हाजिरी देश है और इस देश को ले करके प्रतितीन हम लोग की स्परातर यह तो यह कि बाबा का जो अब दौप जो कर्जा है वहां अज के सरवे के बारे में पता है ना कि आज सरवे टिम जैस्ट तो प्रार्थना क्या है प्रात्रा यही है कि बाबा का जो मुगलों के द्वारा धुश्ट किया गया उपकुनह जो है अस्थापिद को इसलिए अस्थापिद हो कि जितने हमारी मूल धार्मिक नस्ती थी जिसे हिंदूओं को ताकत बिलता था उन्हीं अस्थालों को क्यों तोड़ा गया लेकिन सवह तो यह जो लोग है जो धार्मिक लोग है रोजाना यहां पर आप देखे प्रभाध्यरी लेकर निकलते हैं और आज इनकी प्रभाध्यरी एक प्रात्ना कर रही है कि जो बाबा का जो पुरातन धाम है वो इन्हें मिले लेकिन शांती और तोहार कहीं भी बिगणना नहीं चाहिए शांती और तोहार कायम रहना चाहिए तो काशी से ये संदेश गंगा जमनी तहजीप के शहर से ये संदेश है कि जो भी हो मिल जुलकर सद्भाव के साथ हो तो वारजन से हमारे साथी नितिश के रिपॉर्ट आपने देखी इसी बीट एक बड़ी जानकारी है रूबरू करवादे आपको देखे अपसे थोड़ी दिर के बाद ग्यान वापी परिस्तन में सर्वे की शिर्वात हो जाएगी बड़ी जानकारी है कौर्ट कमिशनर के अगवाई में होगा परिस्तन में सर्वे अपसे कुछी दिर के बाद आठ बजे का वक्त है और देखे साथ बज़ के आठ मिनट का वक्त हो गया है कौर्ट कमिशनर के अगवाई में सर्वे होना है और सर्वे को लेकर सुरक्षा के पुक्ता इंतिजाम वहाँ पर किये गए हैं चप्पे चप्पे पर ग्यान व्यापी मस्दित के आसपास पुलिस कर्मी तैनात हैं और हर एक हरकत पर नज़र रखे जा रही है साड़े साथ बजे जो सर्वे की टीम है उसके रिपोर्टिंग का टाइम है और आठ बजे सर्वे की शिर्वात हो जाएगी कौर्ट कमिशनर जगवाई में ही ये सर्वे होना है आज बहुत बड़ा दिन है सर्वे के शिर्वात होगी कॉर्ट में ये कहा है कि सर्वे होना है वुडियोग्रफी होनी है अब आज किस तरीके से शांती पूर्ण तरीके से ये पूरा सर्वे का काम पूरा होता है चुकि चार घंटे का वक्त है आज से लेकर के बारा बज़े तक सर्वे का काम चलेगा और ये कहा है मुस्लिम पक्ष की तरफ से भी भरोसा दिया गया है कि जैसे के कौट के आदेश हैं उसी आदेश के अनुरूप सब कुछ शांती पूर्वक होगा ऐसी उम्मीद वो भी कर रहे हैं और वो पूरा सहयोग करेंगे सर्व की शिर्वात हो जाएगी और टाइनिंग देख लिए आठ बज़े से शिर्वात हो नहीं है साथ बज़े दिकारी यहां पर पहुंच जाएंगे जो सर्वे की टीम है वो यहां पर पहुंचेंगे जो दोनों इपक्षों के लोग हैं उनकी भी मौचूद्गी होगी और बार बज़े तक ये पूरा सर्वे का काम चलेगा चार घंटे ये कहा जा रहा है कि सर्वे होगा